जी मेरे साथ मौजूद हैं। शैलेंद्र जी, स्वागत आपका। तो आप ये बताइए कि ये OBC समाज को लेकर इन राजनीतिक दलों में इतनी मोहब्बतें क्यों जग गई हैं?
देखिए, राजनीतिक दल है, अपने अपने राजनीतिक एजेंडे हैं, अपनी अपनी राजनीतिक विचारधारा है, कार्यक्रम और नीतियां हैं, इसीलिए अलग अलग राजनीतिक पार्टियां हैं। और पॉलिटिकल एजेंडा अगर नहीं चलाएंगी पॉलिटिकल पार्टियां तो पॉलिटिकल एजेंडा कोई न्यायालय, कार्यालय या विद्यालय तो चलाएगा नहीं। तो उनका अपना एक राजनीतिक विषय हो सकता है, राजनीतिक दृष्टिकोण हो सकता है, जाति के आधार पर अपना एक इनविंसिबल विन, विनिंग कॉम्बिनेशन फॉर्म करने की एक अपनी एक प्लानिंग और स्ट्रेटजी हो सकती है।
हम्म।
तो ये राजनीतिक दलों का ये कार्य है। संघ इस आधार पर तो समाज में कार्य नहीं करता है कि किस जाति का कितना संख्या है, इस आधार पे उस व्यक्ति तक हमको पहुंचना है। संघ प्रत्येक व्यक्ति का और सभी सज्जन शक्तियों के संगठन का काम करता है। और इसका एक प्रमाण ये भी है कि जब स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व 1934 में गांधी जी वर्धा के संघ शिविर में गए थे, जब वो जमुना दास बजाज जी के आमंत्रण पर वर्धा में थे, तो अगले दिन उन्होंने इच्छा व्यक्त की कि मैं इस संघ के शिविर में जाना चाहता हूँ। तो उन्होंने वहाँ के भोजनालय में जाकर के देखा कि वहाँ पे कोई इस बात का कि अस्पृश्यता का कि कौन इसमें खाना पका रहा है, कोई किसी से पूछता नहीं था। और एक साथ पंक्ति में बैठ करके जब भोजन करते थे तो कोई ये कंसिडरेशन नहीं था कि पड़ोस में बैठा हुआ व्यक्ति किस जाति का है। तो हमारे लिए जाति महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे लिए
पर ये अपोजिशन वाले आपको पिछड़ा विरोधी स्पष्ट आपके सामने कह रहे हैं, आपको उन्हें जवाब देना चाहिए।
देखिए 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 ब्रजेश जी, हम ये मानते हैं वो उनको अपना विरोध करने का चैनल पर बैठ करके अपनी पार्टी के सभाओं में और अपनी पार्टी के बैठकों में बैठ करके ये हमारा विरोध करने का पूरा अधिकार है। लेकिन संघ का सिर्फ संघ की यही मान्यता है कि हमारे लिए इस देश में सिर्फ दो ही वर्ग हैं। एक वो वर्ग है जो अपने आप को संघ से जुड़ा मानता है और दूसरा वो वर्ग है जो आज नहीं कल संघ का समर्थक, संघ का स्वयंसेवक बन जाएगा। तो मेरी तो ये मान्यता है कि हमारे चैनल पर जितने भी लोग यहाँ पर बैठे डिबेट करेंगे, ये सभी लोग एक ना एक दिन हमारे संघ में हमारी शाखाओं को एक दिन इनको इसको उस, उसकी प्रशंसा करनी होगी और एक दिन हमारे स्वयंसेवक बनेंगे।
तो इनको जवाब दीजिए कि क्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जातीय जनगणना चाहता है या नहीं?
ये ये संघ का विषय ही नहीं है। हम इस देश में
सामाजिक मसला है, इस पर आपकी एक ओपिनियन होनी चाहिए।
नहीं, हमारी ओपिनियन नर सेवा नारायण सेवा की है। हम इस देश में हिंदुत्व जो इस देश में सनातन और एक जो जीवन पद्धति है उसके पक्ष में है।
ओके।
आप ये बताइए, इस देश में जातिगत आधार पर ये पिछड़ी जातियों का एक स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी आपने बनाई कि सत्ताईस प्रतिशत, सत्ताईस प्रतिशत पिछड़ी है जातियां हैं, तो इस देश में और प्रदेश में बहुत सारी नहीं, आप हम ये कह रहे हैं देश में वर्गीकरण किया गया कि भाई अनुसूचित जाति के आधार पे, अगड़ी जाति के आधार पर, पिछड़ी जाति के आधार पे, चलिए ये जनगणना आई, तो क्या सभी लोगों को सुविधाएं और सभी लोगों को सेवा के समान अवसर आ पाए?
नहीं नहीं सर, सत्ताईस प्रतिशत उनको नौकरी में मिलेगा सर।
जनगणना, जनगणना कराना, जातीय जनगणना इस देश में किसी समस्या का समाधान नहीं हो सकता। आप।
की बात करें तो ये तो ऊंट के मुंह में जीरे वाली बात होगी।
हम्म।
मैं बात कर रहा हूं योजनाओं को धरातल पर ईमानदारी से इंप्लीमेंट करने की राजनीतिक दलों की इच्छा शक्ति की। जब तक ये नहीं होगा तब तक इस देश में जाति जनगणना और वर्गीय जनगणना,
तो ये लोग तो जाति पंथ मजहब की बातें करते हैं, अब कब कह रहे हैं ओबीसी ओबीसी, ये आपकी बात कोई सुन ही नहीं रहा है।
मुझे समझ नहीं आता। जब भारत को एक तरफ सारे राजनीतिक दल पंथ निरपेक्ष राज्य की बात करते हैं और वो मानते हैं कि राज्य का कोई धर्म नहीं होगा, राज्य का कोई मत नहीं होगा, राज्य का कोई पंथ और जाति नहीं होगी, तो जातीय जनगणना के राजनीतिक मुद्दे बनाने के कारण क्या हो सकते हैं? मैं इन्हीं लोगों से पूछना चाहता हूं। या तो आप भारत को एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र नहीं मानते, और अगर मानते हैं तो इसमें वर्ग के आधार पर, जाति के आधार पर, मत और पंथ के आधार पर, धार्मिक मान्यताओं के आधार पर आप भेदभाव करके देश में विकास की योजनाएं कैसे लागू कर सकते हैं?
तो आप ये अगड़ा पिछड़ा दलित इसको नहीं मानते हैं?
नहीं, संघ के लिए ऐसा कोई वर्गीकरण नहीं है।
ओके, सब एक हैं।
संघ के लिए इस समाज में सिर्फ सज्जन शक्तियों का संगठन करना ये कार्य है। हम व्यक्ति को वर्ग और जाति और उसकी मान्यताओं के आधार पर हम कोई वर्गीकरण नहीं करते।
सुनील जी रुकना पड़ेगा आपको, अपनी बारी में बोलेंगे आप। जी, मैं केपी मलिक को आमंत्रित, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत क्लैरिटी दी आज आपने, शुक्रिया, हमारे साथ जुड़े रहिएगा।
हमें इसमें कोई, कोई संघ के लिए समाज में कोई वर्गीकरण नहीं है।
केपी मलिक जाने माने पत्रकार हैं, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं दिल्ली से। मलिक साहब आपका शुक्रिया। इन दिनों मैं देख रहा हूं कि ओबीसी सेंटर।